जब Bike किसी भी gear में होती है तो gear बॉक्स के आप ये दोनों शाफ्ट देख रहे हो, इनके गियर्स आपस में कनेक्टेड होते हैं और ऐसे में Engine को स्टार्ट करने से होता यह है कि जो क्रैंक शाफ्ट है ये घूम नहीं पाता है। Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, recently मैंने बैक टू बैक दो वीडियोस में आपको बताया था कि Bike के Engine को किससे बंद करना ज़्यादा बेहतर होता है, किल स्विच से या फिर Ignition Key से। और दूसरे वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कई बार क्या करते हैं कि क्लच छोड़कर हम Bike के Engine को बंद करते हैं, तो ऐसा करने से Engine को क्या-क्या नुकसान होता है। दोनों ही वीडियोस का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब फ्रेंड्स, इन दोनों ही वीडियोस में बहुत से लोगों का सवाल आया है, लोगों ने यह पूछा है कि कई बार क्या होता है कि हमारी जो Bike है वो gear में होती है, एक दो तीन चार पाँच छः किसी भी gear में हो सकती है, और हम क्या करते हैं कि clutch lever को पूरा दबा लेते हैं, उसके बाद सेल्फ से या फिर किक से अपने Bike के Engine को स्टार्ट कर लेते हैं। तो ऐसा करने से Engine को कोई नुकसान होता है कि नहीं होता है, किस gear में ज़्यादा नुकसान होता है, किस gear में कम नुकसान होता है। कई बार सिचुएशन ऐसा होता है कि हम Bike को चला रहे होते हैं और अचानक जो Bike का Engine है वो बंद हो जाता है। चलती Bike में हम क्या करते हैं, क्लच को दबाते हैं और सेल्फ से अपने Bike के Engine को स्टार्ट कर लेते हैं। और कई बार खड़ी Bike में हम सेम ऐसा करते हैं। तो किस सिचुएशन में ऐसा करना सही है, किस सिचुएशन में ऐसा करना गलत है, ये सब मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। चलिए फ्रेंड्स, पहले मैं आपको टेक्निकली समझाता हूं कि Bike gear में आपने clutch lever को दबाया और Engine को स्टार्ट किया तो उससे होता क्या है। फ्रेंड्स, इस असेंबली को मैंने कई वीडियोस में यूज़ किया, लेकिन आज के टॉपिक को समझाने के लिए मैं gear बॉक्स का जो आउटपुट शाफ्ट है इनके गियर्स को भी यूज़ करने वाला हूं। तो फ्रेंड्स देखिए, जब हमारी Bike न्यूट्रल में होती है उस टाइम पे बेसिकली होता यह है कि जो Engine का जो gear बॉक्स आप देख रहे हो यहाँ पे Bike का, तो gear बॉक्स का जो इनपुट शाफ्ट है और जो आउटपुट शाफ्ट है, चूंकि Bike आपने न्यूट्रल में रखा है तो कोई भी gear एक दो तीन चार gear जितना भी gear दिया गया आपके Bike में, कोई भी gear एक दूसरे से आपस में कनेक्टेड नहीं होता, ये इंगेज नहीं होते हैं। ठीक है, इसी टाइम पर जब आप न्यूट्रल में अपने Bike को सेल्फ या किक से स्टार्ट करते हो तो चूंकि ये आपस में जो है वो डिसएंगेज, इनका एंगेजमेंट नहीं हुआ है, तो जो क्रैंक शाफ्ट है ये आसानी से घूम जाता है, हमारा जो Bike का Engine है वो स्टार्ट हो जाता है। लेकिन जब हम लोग Bike को किसी भी gear में रखते हैं, एक दो तीन चार कोई भी gear हो सकता है, तो जो भी gear में हमने रखा है उसका अकॉर्डिंग क्या होता है कि ये जो gear बॉक्स के जो एक, ये इसका एक gear और इसका एक gear, ये आपस में क्या है कनेक्टेड हो जाते हैं, ये आपस में इंगेज होते हैं, डिपेंड करते हैं हम किस gear में है। और आपने देखा होगा कि जब Bike gear में होती है और हम लोग किक मारते हैं तो अचानक से क्या होता है कि झटका लेते हुए जो Bike है वो आगे बढ़ जाती है, ये आपने गौर किया होगा। ठीक है, अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि जब Bike gear में होता है उस टाइम पे अगर आप clutch lever को पूरा दबा लेते हो और उसके बाद सेल्फ या किक से अपने Bike के Engine को स्टार्ट करते हो तो होता यह है कि हालांकि आपने gear में अपने Bike को रखा है तो ये जो gear है ये भले आपस में इंगेज होते हैं, कोई भी gear हो सकता है, लेकिन चूंकि आपने clutch lever को पूरा दबा दिया है तो बेसिकली ये जो हमारा क्लच असेंबली है ये काम में आ जाता है। ये क्या करता है कि जो clutch lever को हम पूरा दबा रहे हैं तो ये जो हमारा क्रैंक शाफ्ट है और ये जो हमारा gear बॉक्स का इनपुट शाफ्ट है ये आपस में आप समझ लो, हालांकि ऐसा ऐसा नहीं कि निकल के बाहर हट जाता है, लेकिन बेसिकली क्लच असेंबली की वजह से हो ये जाता है कि ये आपस में जो इंगेज है वो डिसएंगेज हो जाते हैं। यानी कि gear में होने के बावजूद हम clutch lever को जब पूरा दबाते हैं तो ये जो क्रैंक शाफ्ट है वो घूम जाता है और हम लोग सेल्फ से और किक से अपने Bike को स्टार्ट कर पाते हैं। तो बेसिकली यही होता है।
अब फ्रेंड्स मेनली यहाँ पे दो पॉइंट है। पहला पॉइंट किस gear में और दूसरा पॉइंट किस सिचुएशन में। पहले अगर हम लोग gear की बात कर ले तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः कोई भी gear में अगर आप अपने Bike के Engine को क्लच दबाकर सेल्फ या किक से स्टार्ट कर रहे हो तो उससे टेक्निकली Engine को कोई भी नुकसान नहीं होता है। Engine को इस तरह से डिजाइन किया जाता है कि आप ऐसा कर सकते हो, तो gear वाला प्रॉब्लम तो नहीं है, लेकिन किस सिचुएशन में आप ऐसा कर रहे हो उससे प्रॉब्लम हो सकता है। अब सिचुएशन के बारे में बताने से पहले मैं आपको रमी वेल्थ के बारे में बताना चाहूंगा। इस ऐप में आप बिना पैसे लगाए गेम खेलकर पैसे कमा सकते हो। पैसे लगाकर ही गेम खेलना ये कोई मैंडेटरी नहीं है और ये मैं रिकमेंड भी नहीं करूंगा। फ्रेंड्स ऐप डाउनलोड करके जस्ट अपने फ़ोन नंबर को बाइंड करने पे आपको इकतालीस रुपये एज अ बोनस मिलेगा। इस ऐप में गेम खेलने का एक पैटर्न है जहां पे अगर आप एक गेम को दस रुपये, तीस रुपये, नब्बे, दो सौ सत्तर रुपये इस पैटर्न में खेलते हो तो आपके जीतने की प्रोबेबिलिटी बहुत ही बढ़ जाती है। आप डेफिनेटली जीतोगे और मैंने भी इस पैटर्न के साथ बहुत सारे पैसे जीते हैं। साथ ही आप आसानी से अपने जीते हुए पैसे को विड्रॉ भी कर सकते हो। फ्रेंड्स ड्रैगन वर्सेस टाइगर और भी बहुत सारे गेम्स हैं जिन्हें अनलॉक करने के लिए आपको कम से कम ग्यारह रुपए का रिचार्ज करना पड़ेगा। यहाँ पे रिफर एंड अर्न का भी ऑप्शन है जहाँ पे अगर आप इस ऐप को अपने फ्रेंड्स को रिफर करते हो और अगर आपके फ्रेंड्स इस ऐप को डाउनलोड करते हैं तो आपको रिवार्ड्स मिलेंगे। साथ ही अगर आपका कोई भी फ्रेंड इस ऐप में जो भी अमाउंट कमाएगा, जो भी पैसे कमाएगा, उसमें भी आपको रिवॉर्ड्स मिलने वाले हैं। तो फ्रेंड्स ये ऐप मुझे बहुत ही बेहतर लगा। ऐप का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इस ऐप को जरूर से डाउनलोड कर ले। अब सिचुएशन की बात कर लेते हैं। पहला सिचुएशन है कि आप Bike को चला रहे हो, Bike किसी भी gear में हो सकती है, किसी भी स्पीड में Bike है, और क्या हुआ कि अचानक से आपके Bike का जो Engine है वो बंद हो गया। तो चलती Bike में आपने क्या कि clutch lever को दबाया और जो सेल्फ से उसे Bike के Engine को स्टार्ट कर लिया, फिर clutch lever को छोड़ा और अपने Bike को चलाने लगे। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि चलती Bike में ऐसा करने से Engine को नुकसान कम होता है या ना के बराबर होता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ऑलरेडी आपकी जो Bike है वो मोमेंटम में होती है, वो चल रही होती है और gear के अकॉर्डिंग आप उसे चला रहे होते हैं। अचानक से अगर Engine बंद हो जाए और सेम gear में अगर आप ऐसा कर लेते हो तो उससे Engine को नुकसान बिल्कुल नहीं होता है, क्योंकि मोमेंटम आसानी से मिल पाता है, आसानी से जो गियर बॉक्स के जो gear है उनका सिंक्रोनाइजेशन हो पाता है, पावर का जो ट्रांसफर वो स्मूथली हो पाता है, लॉस नहीं होता है। अब बात कर लेते हैं, कई बार क्या होता है कि Bike खड़ी होती है और Bike gear में होती है। पहले बात कर लेते हैं हम लोग फर्स्ट या सेकंड gear की। तो देखिए पहले या दूसरे gear में अगर आप ऐसा करते हो कि क्लच को दबाकर Engine को स्टार्ट करके चलाना शुरू करते हो gear सेम gear में, तो नुकसान नहीं होता कि पहला या जो दूसरा gear होता है वहां पे हमें टॉर्क ज़्यादा मिलता है, पावर कम मिलता है और जो वहां पे जो gear रेशियो है वो भी कम होता है। तो आप ऐसा कर सकते हो। लेकिन कई बार क्या होता है कि Bike हायर gear में होती है, तीन, चार, पाँच या छः gear में होती है। आपने उस gear में, मान लीजिए आपने पांच gear में अपने Bike के Engine को स्टार्ट किया, आपने gear को डाउन नहीं किया। देखिए Engine start करने में प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आप gear को डाउन नहीं कर रहे हो और उसी हायर gear में चलाना शुरू कर देते हो तो उससे क्या होता है कि चूंकि जो हायर gear है वहाँ पे gear रेशियो ज़्यादा होता है, इनमें जो पावर आउटपुट है वो ज़्यादा होता है, टॉर्क कम होता है। और आपने भी गौर किया होगा कि हायर गियर्स में चार पाँच छः gear में जब आप खड़ी Bike को चलाना शुरू करते हो तो इनिशियली आपको मोमेंटम नहीं मिलता, आपको Bike का जो Engine वगैरह वहाँ से ज़्यादा साउंड सुनाई देता है, क्योंकि इस टाइम पे Engine हो गया, जो गियर बॉक्स के शाफ्ट वगैरह हो गया, जो कंप्लीट गियर बॉक्स हो गया, क्लच असेंबली हो गया, इन सब के ऊपर में स्ट्रेस ज़्यादा पड़ता है। अगर हायर gear हो, Bike खड़ी हो, आप चलाना शुरू कर रहे हो, तो यहाँ पे मैं एडवाइस दूंगा कि अगर आप चार पाँच छः gear में स्टार्ट भी कर लेते हो Engine को तो दिक्कत नहीं है। जस्ट एक चीज़ कर ले आप लोग कि क्या करो कि आप gear को डाउन कर लो, एक दो gear में ले आओ, उसके बाद आप चलाना शुरू कर सकते हो। तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि इस वीडियो में आपको इसके बारे में अच्छी जानकारी मिल गई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाली इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.